हम राज पुताना की बात कर रहे हैं और उडिशा में भी छोटा सामराज जुथा या फिर उस समय सिक्किम जिसको अभी असाम जिसको हम काम रूप का अगरते हैं उन सब की बात हम यहां इसी वीडियो में करने वाले हैं अगरा दोस्तों स्वाग आपका हिस्ट्री गवरी में जहां हम बात करते हैं इतिहास की तिहास में हम उत्तर भारत के 15-16-20 सताब्दी के कुछ राज्यों की हम बात कर रहे हैं जो स्वतंतर अवस्ता में पाया जा रहे थे उस समय जिनमें हमने लगबग सभी बात कर लिए और अब जो बचे हैं वो हम इसी वीडियो में खतम कर लेंगे जैसे हम राजपुताना की बात कर रहे हैं और उडिशा में भी छोटा सामराज जुथा या फिर उस समें सिक्किम जिसको अभी असाम जिसको हम काम रूप का अगर दे उन सब की बात हम यहां इसी वीडियो में करने सबसे मेजर जो पोर्शन है वो है राजपुताना था तो देख लेता है गर यह मेवार के राज़ा के राजा एक हो फिरवारा सांगा हो चाहे तो मेबाड अपने आफ में राजपूताना की शान हुआ गरता, राजडानी हुआगर एक राजी बात कर रहे हैं मेबाड राजपूताना का सरवादिक सक्ती शाली सवया हूआचम कर दो फीग कशलब कर स्टार्ट होके पांसो साड़े पांसो से आज तक आज तक मतलब आज की बात कर रहा हूं मैं 2022 की आज भी सिसौधी अवन्स आप जाएंगे राजस्तान में तो सिसौधी अवन्स बगादा चलता है सारी चीजे वहां राजे महाराजी जो है राजकुवर और सारा वो पूरा ट कर रह prints यह बहुत हैहं सब को पता है 1303 में अलाउदीन धिल्ची का दिल्ली सलतनत के साशन हुआ गरता था और अलाउदीन धिल्ची नैए मेवार की राजधानी मेवार की राजधानी क्या थी चित्तॉड वह अगरती कषे निए चित्तौडगड का खिला जो है चितोड पर अधिकार करके खिज्र खां को यहां का प्रसाशक बना दिया था भाई या वो कहानी सुनी होगी पदमाबती वाली रावल रतन सिंग वाली रावल रतन सिंग उनके गोरा बादल जो थे वो सेना पती थे और उनने तो ये मान के चलो सर भी नहीं था सर धर से अलग होने के तो वो किसके समय की अलाउदीन खिल जी वज चल रहा है दिल्ली सलत्रत पर उनने क्या गरा जीत लिया बाद में चित्वाद को जीतने के वाद किसको खिज्रखा को यहां का सासक न्यूक्त कर दिया था लेकिन यह ज्यादा दिन थोड़ी टेकने वाले थे बाप इस से कमजा ह हो जाएगा चिके जांगे प्रसासक बचने के समय चित्वाद्जित का नाम घिज्रावाद रखा तका करतिय eerste रखा दिया राजपूतों ने विरोध कर दिया विरोध के कारण खिज रखाने क्या कर दिया चित्तौड छोड़ दिया नहीं रह सकते नहीं ज्यादा समय तक हम बिसी बात है इस इस्तिती में अलाउदीन ने माल देव यही वो विक्ती है जो भी आप बहुत ही सक्तिशाली सा अलाउदीन खिल जी नहीं उनने देख लिया कि अगर इदर कोई दूसरा साथ आए तो यह लोग जीने नहीं देंगे इससे अच्छा क्या है यह नहीं से किसी को नियुक्त कर दो तो माल देव को इतने क्या कर दिया प्रतिनी दी सासक नियुक्त कर दिया जित तोड़का अल हमीर दीवन बापस से जीत लिया 1433 1433 की अगर हम बात करें तो इस समय तक भारत में अब तुगलग वस नहीं नहीं इस समय सैयद वन्स आ गया था क्या आगया था सैयद वन्स तो सैयद वन्स के समय मेवाल का सासक जो हुआ कर रहा था यह सबसे प्रतापी सासक है कुम्बकर बोच जो आपने रामायन में सुना होगा की छे महिने तक सोत रहता था और पराक्रमी विक्ति था यह महोदा शेमाइन तक सोते निए लेकं बड़ावर पराक्रमी विक्ति हुआ राणा कुम्बा ने में में जो मांडू का राजाए ना होशंग शाह सुना है ना मैं और तो यह चलती जारी वन्स परम्परा इन्होंने साम माला लिया क्या चित्तोड सामराज कब 1433 में जिसने मालवा और विज्रात सास को से युद्ध करके विजय के उपलक्ष में उन्होंने क्या किया था विजय स्तंभ की स्तापना करवाई चित्तोड तो भाईया यह बहुत इंपोर्डिंट है फिर जहांगीर के काल में अमर सिंग की हम बात करें तो अमर सिंग जो हुआ कर रहा था वह महाराण प्रताप का बेटा हुआ करता था और महाराण के बेटा ने लड़ता रहा मुखलों से नहां तक सठापना में चुंद द् звучalday चुंद यह विक्ति का नाम है यह विक्ति मारवाद राज़कूत आना का दूसरा प्रमुख राज़ुगरा गरता था कौन सा मारवाड की बात है में बड़ तो हो गया अम मारवाड दूसरा है और जिसको की स्टावलिम्लस विक्ति का नाम है कब करिएadata mi मारवाड में जोधा पतलब अकवर वाली जोधा के 17 पुत्रों ने कई सुदंतर राज्यों की नीव डाली अब मालदेव मारवाड का अंतिम्स आ सक्था अकवर के काल में मारवाड का मुगल सामराज में मिले हो तोपची भी था लेकिन ठीक है मारवाड के बाद हम बात करेंगे आमेर के राजा कौन होंगे मान सिंह आमेर में कच्वाह राजपूत राजाओं का साजन था प्रारंब में बेबाड के ही अंदर थे पर छोट पुट अपने भाई भतीजे जो है वो छोटा छोटा राज्य खुदी स्टावलिस कर ले रहा है फिर इनका बेटा होता है भगवान दाज वो भी आमेर का राजा होगा राजा भारमल ने अकवर की अधीनता सुईकार कर ली थी और इस तरह आमेर भी मुगल सामराज में मिल चाता है चले इसके बाद उडीशा की हम बात कर रहे हैं यह राजपूत साचन नहीं है यह अलग भ है अनंत भरमन यह चोल तो सामराज जो दक्षण भारत में चल रहा था कहा पर तमिल बाड़ो बाले चितर में वहाँ उनके साथ सखे अनंत बर बन चोल है और इस्या को सवतंत्रर राज्य के रूप में स्थापित किया था और कपिलेंद्र ने कपिलेंद्र यह विक्ति निकाल में और प्राचीन काल में अशोग ने भी कलिंग का विजय किया है कलिंग का युद्ध लड़ा उसके वाद तो वह बहुत दरम माने लगता है युद्ध रृत्याग देता है तो वही जगह है जो उडिशा के नाम से भी फेमस होने वाली इसके राजनेतिक महत्य को कप विजय नगर सामराज बिन अगर भी दक्षन भारत का ऐसा करनाटक वाला सामराज यह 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 बहुत तो विजय नगर सामराज का अधिपत्य कहां हो गया उडिशा में फिर बाद में भाई साब 1541 में 1541 में उडिशा में भोई राजवंस का साशन प्रारंब होता है इस दौ आच किया था जहां पर अव क्या होगा अफगान लोग भागते भगाते आ रहे थे बावर के बाद से पूरा अफगान लोगों को हरा दिया था ना बावर ने सो भाई वो बच्चे कुछे लोग इदर उदर अपनी वचाओ में भाग रहे थे एक दूसरे राजा बिस्तों बचे को चलो गया वो फिर खट्टे होंगे और क्या करेंगे तो अफगानों का प्रबुत्र में बनीया जिसे पराजित फिर कौन करेंगा अकवर ही करेंगा और बैसी बात है तो फिर वह हुआ है मुगल्स मैं चा rescind करके इस ओडीजा सामराज को क्या कर लेगा अपने राज में बिले कर लेगा अपने राज में मिला लेगा तो यहां सतम और ऐटाएगा काम रू कुण कांगा यहां ऐसाम कामरूप पर पंद्रवी सताबदी में रैवतों का अधिपत्य था कामतपुर में राजधानी स्टावलिस कर ले थे क्या नाम है कूचवन्स इसका सामराज हो जाता है और उस समय कामरूप कूच बिहार एब कूच हाज पर पूरवी भाग पर अहूं अहूं जन्जाती के लोग हुआ करते हैं वहाँ पर अधिकार हो गया अधिकार ने काम रूप पर पूरी तरह अपना अधिकार कर लिया थो फिर वही लोग है जो वहाँ पर असम में थोड़ा सा राजने देख प्रभुत्र आज भी रखते हैं तब से असम को जीता भी नहीं जरूरत भी नहीं पड़ी किसी प्रकार से अंग्रेजों के समय में फिर थोड़ा सा इसको पश्चिप बंगाल में बंगाल टेरिटरी के अंतर रखा जाता था काम रूप को जब अंग्रेजों के समय क्या हो जाएगा ये पूरा असम बाला पोर्शन जो है नेफा उस समय तक कहलाने लग गया था नौर्वीश फ्रेंट तो इतने उस समय उत्तर भारत के ही छोटे-छोटे सामराज हो रहे थे जिनकी हमने चर्शा कर ली अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसकी दक्षेड भारत के दो बड़े सामराज थे जो उदय होगा ऐसी समय में किसका एक तो बह्मनी सामराज का दूसरा विजह हैं अगर सामराज जगा तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दक्षेड भारत के राज्यों के साथ तब तक के लिए जय है